चलिए दोस्तों लेके आ गया हूं आपके लिए और एक जबरदस्त वीडियो। दोस्तों जब से ये टीवी जो है लॉन्च हुआ था, OnePlus ने उनके टीवीज अनाउंस किए थे नए तीन Y series और U series के। मुझे ये वाला टीवी जो है उसके ऊपर हाथ चाहिए था या फिर मुझे चाहिए था। क्यों? क्योंकि ये जो है दोस्तों सबसे सस्ता डिवाइस है OnePlus की तरफ से। I could not imagine that there could be a TV from OnePlus for under 13,000 rupees है। जी हाँ, और इसीलिए देखना था कि भाई 13,000 में क्या-क्या देता है OnePlus उनके टीवीज में। And I tell you honestly, I am pleasantly surprised. बताऊंगा क्यों मैं इतना सरप्राइज हूं, लेकिन उसके पहले दोस्तों अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। ओके, सबसे पहले दोस्तों इसका जो you series का 55 इंच वाला है उसका हमने अनबॉक्सिंग किया है, फर्स्ट इंप्रेशन दिया हुआ है, जरूर देखिएगा। इसी का बड़ा भाई 43 इंच का भी हमने अनबॉक्सिंग फर्स्ट इंप्रेशन किया हुआ है, नहीं देखा है तो जरूर देखिए। But this one is the little brother. जी हाँ, 32 इंच का टीवी है ये। बट दोस्तों जब हम मैंने इसे बॉक्स में से निकाला और मैंने हाथ में लिया, it is absolutely light weight. Light weight है लेकिन स्टर्डीली बिल्ट है। लेकिन देखिए ये जो बेजल्स हैं इतने पतले होने की वजह से जो फॉर्म फैक्टर है, 43 इंच का जो टीवी था दोस्तों 32 इंच के फॉर्म फैक्टर में था, और ये जो 32 इंच का टीवी है मैं कहूंगा 24 इंच के फॉर्म फैक्टर में है, because of this display and very very slim bezels. 90% Screen to body ratio, 90% से भी ज्यादा स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है। सो ये जो है दोस्तों बड़ी स्क्रीन देता है छोटे स्पेस में। और दोस्तों दिखाता हूं आपको, लिटरली एक हाथ में मैं इसे पिकअप कर सकता हूं। It is only three and half kgs. Yes, it is light weight and great. Nearly दोस्तों सभी ये पैनल ही है और ज्यादा कुछ नहीं है। इनफैक्ट आप अगर थिकनेस भी देखोगे it is very slim. मैं कहूंगा कि इस प्राइस रेंज में याद रखिए तेरह हजार, बारह तेरह हजार का ये आपको टीवी मिलता है and it gives you a lot. Let me start with first panel. दोस्तों ये जो पैनल है एच डी रेडी पैनल है, 43 इंच का जो है वो फुल एच डी है और सबसे ऊपर वाला है वो 4K है you series का जो है। But this one for H D ready panel it really gives you some really good colours. जी हाँ, आप कलर्स वगैरह देखोगे तो बहुत अच्छे दिखेंगे। एक टीवी में पैनल सबसे इंपॉर्टेंट होता है and there are couple of reasons why. एक तो DCI P3 93% देता है ये, इसका मतलब जो डायनेमिक रेंज वगैरह अलग-अलग कलर्स जो दिखते हैं आपको अच्छे दिखते हैं। और OnePlus का जो गामा इंजन है वो भी है, जिसकी वजह से it just improves the overall जो पिक्चर क्वालिटी है वो। और मैं पिछले कुछ टाइम से इसे देख रहा हूं दोस्तों, I am actually surprised with the picture quality. दोस्तों इस प्राइस रेंज में बहुत सारे टीवी मैंने देखे हुए हैं पिछले 4-5 सालों में।
कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता है स्पेशली ओएस को लेकर। जी हाँ, कभी-कभी जो गूगल प्ले स्टोर वगैरह होता है दैट इज नॉट ऑथराइज्ड या फिर ऑफिशियल नहीं होता है उसके अंदर, या फिर कुछ यूजेबिलिटी के इश्यूज होते हैं, मतलब यूजर एक्सपीरियंस जो होता है उसमें प्रॉब्लम होता है, but not with this one. Yes, इसमें ऑक्सीजन प्ले तो आता ही है और ऑफिशियल एंड्रॉइड प्ले स्टोर मिलता है, ऐप्स वगैरह आप इंस्टॉल कर पाओगे एंड दोस्तों अपडेट्स भी मिलते हैं। जैसे ही हमने इसे अभी खोला, you will see that there is already an system update available 883 MB का, तो आपको इसमें अपडेट्स भी मिलेंगे जैसे आपके स्मार्टफोन में मिलते हैं वैसे ही इसके ऊपर भी। चलिए दोस्तों, मुझे बात करने दीजिए थोड़ा एक्सपीरियंस के बारे में। I have spoken about experience and आप वन प्लस के स्मार्टफोन्स लीजिए, टीवी ले लीजिए, the experience is top notch. I will tell you the reason why. एक तो क्रोमकास्ट का सपोर्ट आता है, जी हाँ, आपको गूगल असिस्टेंट मिलता है, मतलब वॉइस का सपोर्ट है इस टीवी के साथ। आप बता सकते हो टीवी को कि भाई क्या दिखाना है और वो सब दिखाओगे। That is very good. In fact आप रिमोट के पास भी देखोगे दोस्तों, आपको नेटफ्लिक्स, अमेजॉन वीडियो, यूट्यूब के डेडिकेटेड बटन्स मिलते हैं और एक दो दिन इस्तेमाल करने के बाद बहुत यूजर फ्रेंडली हो जाता है। It is small and good. Interestingly दोस्तों, इनका जो 43 इंच का टीवी है, जो भी सभी फीचर्स उसमें हैं सभी इसमें भी आते हैं। So it is nearly eight to ten thousand cheaper, लेकिन दोस्तों पैनल का साइज छोड़ के एंड एच डी रेडी छोड़ के बाकी जो आपको सॉफ्टवेयर के फीचर्स मिलते हैं सभी मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीजन प्ले, जो खुद का वन प्लस का यूआई है दोस्तों, वो आपको इसके अंदर मिलता है। Basically it is a aggregator, जो अलग-अलग ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं उधर से ये कंटेंट लेके आते हैं और आपको दिखाते हैं आपके व्यूइंग हैबिट्स के हिसाब से। जो भी आप देखते हो तो सिमिलर कंटेंट आपको उधर दिखाएगा and I really like that. चलिए दोस्तों, अब परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। एक तो आप सरप्राइज हो जाओगे कि how soon the TV response. एक बार आप uh, जो रिमोट पे जो भी कमांड देते हो, बटन प्रेस करते हो, बहुत ही जल्दी हो जाता है and that is because it has got good performance. One GB RAM, eight GB storage है और एट जीबी स्टोरेज होने की वजह से क्या होता है, आपको जो भी गूगल प्ले स्टोर से छोटे से गेम्स वगैरह डाउनलोड करने हैं या फिर और भी ओटीटी ऐप्स डाउनलोड करने हैं और कोई भी ऐप्स डाउनलोड करने हैं, आप आराम से कर पाओगे। और हाँ दोस्तों, अगर पोर्ट्स के बारे में बात करूं, इस टीवी में भी सभी पोर्ट्स आते हैं। आपको एचडीएमआई पोर्ट्स मिलते हैं, यूएसबी पोर्ट्स मिलते हैं। हाँ, three point five M M jack नहीं है and I don't expect it in this, but बाकी सब जो स्टैंडर्ड पोर्ट्स वगैरह ऑडियो वीडियो के सभी मिलते हैं आपको। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट एक टीवी में होता है कि उसका पैनल कैसा है, पिक्चर क्वालिटी कैसी है। मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, प्रॉबेबली बजट टीवी के प्राइस रेंज में I will say even though it is HD ready, it has got one of the best picture quality, no doubt. और मैंने बहुत सारे टीवीज देखे हुए हैं, उस हिसाब से मैं कह रहा हूं। मैं खुद वन प्लस का टीवी इस्तेमाल करता हूं 55 इंच का, and I think even in the smaller version, in the budget variant, OnePlus has managed to get that good quality of picture.
और दोस्तों अगर ऑडियो के बारे में बात करूं, I really didn't expect much. 43 inches का जो टीवी था, मैंने कहा था एवरेज ऑडियो, इसमें भी दोस्तों लाउड है, the audio is quite loud, it is decent, मतलब 50-55% वॉल्यूम तक आप लेके जाओगे बहुत अच्छा सुनेगा, बट द वॉल्यूम लाउड होने की वजह से ज्यादा अगर हाई करते हो तो थोड़ा फटेगा। I will say audio is decent for 32 inches, it is good. और दोस्तों एक्सपीरियंस के बारे में और एक चीज कह दूं, शायद एक ही टीवी होगा इस प्राइस रेंज में जो आपको देता है। You actually get a software, software नहीं ऐप मिलता है वन प्लस कनेक्ट, जो 43 इंच टीवी में भी आता है, और उसकी वजह से बहुत सारी चीजें इजी हो जाती हैं। आपको अगर टीवी पे कुछ टाइप करना है with the remote it becomes difficult, लेकिन आप वन प्लस कनेक्ट से आराम से आपके स्मार्टफोन का कीबोर्ड यूज करके टाइप कर पाओगे। आपको कोई स्क्रीनशॉट लेना है वो आप आपके वन प्लस कनेक्ट ऐप से कर पाओगे। So such things make the experience, जो टीवी व्यूइंग एक्सपीरियंस होता है वो ज्यादा अच्छा हो जाता है। And once again I will say, being a OnePlus TV user, I think budget में मतलब बारह-तेरह हजार रुपए में जो कुछ वन प्लस दे रहा है इस टीवी में, it is probably one of the best in this price range. अगर आपको, आप इस टीवी में इंटरेस्टेड हो या फिर आपको कोई भी सवाल है, हैशटैग आस्क अरुण कीजिएगा और मुझे पूछिए। दोस्तों मुझे कुछ डाउट नहीं है, इस प्राइस रेंज में ये जो भी ऑफर करता है it is probably one of the best. आपको अगर ये टीवी लेना है तो नीचे लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जरूर जाके देखिएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep Trakin and stay safe.